विजयनगर नाम का एक गांव था, जहां रामू नाम के एक व्यक्ति को गांव के सभी बच्चे और बड़े सलाहकार काका कहा करते थे, क्योंकि रामू काका आए दिन कोई ना कोई सलाह देते रहते थे। एक दिन गांव के बच्चे रामू काका के पास आते हैं और कहते हैं, काका आज की सलाह क्या है? रामू काका सलाह देते हुए कहते हैं, पास के मेले में एक बड़ा गांव लगा है, तुम सबको वहां जाना चाहिए। मेरा यकीन मानो मजा ही आ जाएगा। सभी बच्चे मिलकर जोर जोर से हंसने लगते हैं। फिर रामू काका अपने माथे को खुजाने लगते हैं और सोच में पड़ जाते हैं कि उन्होंने ऐसा क्या कह दिया जिससे बच्चे हंस रहे हैं। गांव के बच्चे तभी कहते हैं, काका का मतलब है कि पास के गांव में एक बहुत बड़ा मेला लगा है और अगर हम सब वहां जाएंगे तो हमें बहुत मज़ा आएगा। फिर बच्चों के साथ साथ रामू काका भी जोर जोर से हंसने लगते हैं। उन बच्चों में से एक कहता है, हाँ चलो दोस्तों, हम सब मेले में चलते हैं, बहुत मज़ा आएगा और कुछ पैसे भी साथ ले लेंगे। सभी बच्चे पास के गांव में मेला देखने चले जाते हैं। उसके बाद गांव का सरपंच सलाह के मामले में रामू काका के पास आता है और कहता है, रामू काका जरा हमें भी सलाह दे दीजिए। दरअसल उस पीपल के पेड़ के होने से गांव के लोग यहाँ आने से डर रहे हैं। रामू काका सलाह देते हुए कहते हैं, क्यों ना लोगों के पेड़ से डर काट दिया जाए ताकि डर के मन से भूत निकल जाए। यह सुनकर गांव का सरपंच अपना सिर खुजलाने लगता है और कहता है, क्या मतलब रामू काका? रामू काका कहते हैं, अरे वाह, मेरा मतलब गांव से इस पीपल के पेड़ को ही हटा दो ताकि लोगों के मन से भूत का डर निकल जाए। सरपंच कहता है, पर लोग तो इस पीपल के पेड़ से बहुत डरते हैं, तो इस पेड़ को काटेगा कौन? रामू काका अपने बगल में रखे पानी के गिलास को उठाते हैं और एक घूंट पानी पीते हुए कहते हैं, मैं इस पेड़ को काट लूंगा। यह सुनकर गांव का सरपंच कहता है, इस उम्र में आप पेड़ काटेंगे? आप कहीं मजाक तो नहीं कर रहे? रामू काका कहते हैं, तुम्हें पता नहीं है, लेकिन मुझ में अभी भी बहुत ताकत है बच्चू। गांव का सरपंच कहता है, तो फिर चलिए रामू काका।
रामू काका सरपंच के पीछे पीछे एक बड़ी सी आरी लेकर चल देते हैं। रामू काका पेड़ काटना शुरू कर देते हैं। पेड़ कटते कटते दोपहर का वक्त हो जाता है और वह थक कर पेड़ को आधा कटा हुआ छोड़कर ही वहां से घर की ओर जाने लगते हैं। रास्ते में उनका पड़ोसी मुंशी उनसे टकराता है। क्यों भाई रामू, आज कौन सी सलाह दे रहा है? थोड़ी देर सोचने के बाद रामू काका ने कहा, भाई गहनों और पैसों में जहर है। यह सुनकर मुंशी कहता है, भाई अच्छा रहेगा कि तुम ऐसे फालतू की सलाह देना बंद कर दो। रामू काका हैरान हो जाते हैं कि आखिर उन्होंने ऐसा क्या कह दिया। इसके बाद मुंशी वहां से चला जाता है। रामू काका इस बात को गांव के लोगों को बताना शुरू करते हैं, लेकिन सभी गांव वाले उनका मजाक उड़ाने लगते हैं। गांव में एक जगह पेड़ के नीचे बैठा दो चार लोगों का एक समूह रामू काका के बारे में बात कर रहा है। आजकल रामू काका पागल से हो गए हैं, आए दिन कोई ना कोई अजीब सी सलाह देते रहते हैं। इधर रामू काका अपने घर पहुंचते हैं। रामू काका की पत्नी कहती है, अच्छा आ गए अपनी फालतू की सलाह बांटकर, आज कौन सी सलाह देकर आए हो? सारे दिन यही फालतू के काम करते रहते हो। कितनी बार कहा है कि दो पैसों का जुगाड़ कर लो, लेकिन नहीं, वह तो तुमसे होने से रहा। रामू काका ने कहा, इंसान हारा थका घर वापस आया है, लेकिन तुम खाना पूछने की बजाय उसे डांट रही हो। रामू काका की पत्नी बोली, तो और क्या खिलाऊं, सारे पैसे तो तुमने जुए की लत में उड़ा दिए। रामू काका ने कहा, अगर ऐसा ही है तो तुम क्यों तो तुम कुछ क्यों नहीं कर लेती? रामू काका की पत्नी बोली, अब बस यही रह गया है, घर का काम भी करूं और बाहर का भी। सच कह रही हूं, अगर तुम अपनी इन बुरी आदतों से बाज नहीं आए तो मैं सब कुछ छोड़कर अपने मायके चली जाऊंगी। रामू काका ने कहा, हाँ हाँ चले जाओ, तुम्हारे मायके में कौन सा कुबेर का खजाना है। रामू काका और उनकी पत्नी में हमेशा छोटी छोटी बातों पर भी कहा सुनी हो जाती थी। रामू काका की पत्नी मीना कभी भी रामू काका को निठल्ले होने का ताना देती रहती थी।
रामू काका भी इस रोज रोज की लड़ाई से तंग आ चुके थे। बहुत दुखी होने के बाद और बहुत सोचने के बाद रामू काका को एक युक्ति सूझी। रामू काका बोले, यह दोपहर का वक्त है, सभी औरतें अपने अपने घर में सो रही होंगी और आदमी काम के सिलसिले में घर से बाहर होंगे। यह अच्छा मौका है, मुझे सभी के घरों से कीमती जेवर और पैसे चुरा लेने चाहिए। अगले दिन दोपहर के वक्त रामू काका सभी के घरों से जेवर और गहने, पैसे सब कुछ ले आते हैं और उस आधे कटे पीपल के पेड़ के नीचे गहरा गड्ढा करके दबा देते हैं। रामू काका बोले, यहाँ तो किसी को शक होने से रहा। कल सुबह सुबह यहाँ से मैं इन्हें ले जाऊंगा। सबको तो लगता है कि यहाँ कोई भूत है, तो यहाँ कोई आने भी नहीं वाला। पता नहीं रामू काका के मन में क्या चल रहा था। उन्होंने वहां उन सभी चीजों को छुपा दिया और वहां से घर के लिए चले गए। अब रात का वक्त था। रात के लगभग बारह बज रहे थे और रामू काका गांव भर में पहरा लगा रहे थे। जब मीना की नजर उन पर पड़ी तो वह सवाल करते हुए कहती है, क्यों अब सलाहकार के साथ साथ पहरेदार भी बन गए हो क्या? रामू काका कहते हैं, मुझे नींद नहीं आ रही। मीना कहती है, मुझसे अपेक्षा मत रखना कि मैं भी तुम्हारे साथ चौकीदारनी बनूंगी। मैं जा रही हूं सोने के लिए। रामू काका आगे भी इसी तरह टहलते रहते और पीपल के पेड़ की ओर देखते रहे। रामू काका को टहलते टहलते रात के दो बज गए और उन्हें नींद आने लगी। इसके बाद वह अपने घर के बाहर ही खाट लगाकर सो गए। अगली सुबह गांव के लोगों की जब नींद खुली तो सभी का सर भारी भारी सा लग रहा था। तब उन्होंने गौर किया कि उनके घर में पैसे और जेवर सब कुछ चोरी हो गया है। पूरे गांव में चोरी का शोर मच चुका था। यह सुनकर मीना आती है और रामू काका को नींद से उठाती है। सुनो सुनो, मेरे गहने जेवरात और पैसे नहीं मिल रहे हैं। आसपास के घरों में भी चोरी हो गई है। सभी गांव वाले घबरा जाते हैं। मुंशी सभी लोगों के सामने कहता है, हो ना हो यह सब इस रामू काका का ही काम है, क्योंकि कल दोपहर में इससे मिला था तो यह कह रहा था कि गहने और पैसे सब कुछ जहर है।
सभी लोग इकट्ठा होकर रामू काका के पास आते हैं और उन पर इल्जाम लगाने लगते हैं। रामू काका अपने बचाव में कहते हैं, देखो मैंने कोई भी चोरी नहीं की। यह सब सुनकर मीना कहती है, अच्छा तो अब तुम चोरी भी करने लगे। रामू काका कहते हैं, देखो अब तुम तो मुझ पर विश्वास करो। गांव का एक व्यक्ति कहता है, हाँ जरूर, इन्होंने ही चोरी की होगी, तभी तो गांव के बच्चों को बहला फुसला कर पास के गांव में भेज दिया था। उसी समय गांव के बच्चे भी वापस लौट आते हैं और रामू काका से कहते हैं, रामू काका आपने हमें बेवकूफ़ बनाया, पास के गांव में तो कोई भी मेला नहीं लगा है, हमें खेलते खेलते शाम हो गई थी, इसलिए हम कल बंटी के घर पर ही रुक गए थे। गांव का एक व्यक्ति कहता है, देखा इन्होंने कैसे बेवकूफ़ बनाया ताकि ये इस गांव में चोरी कर सके। मीना कहती है, अच्छा तो तुम कल रात इसलिए सोए नहीं। मुंशी कहता है, तो अच्छा कल रात तुमने चोरी की है। रामू काका कहते हैं, अरे मैंने कोई चोरी नहीं की है, मेरा विश्वास करो। गांव के लोग कहते हैं, चलो इनके घर के तलाशी लेते हैं। सभी गांव वाले रामू काका के घर में तलाशी लेने लगते हैं और उनके घर का सामान अस्त व्यस्त कर देते हैं। तभी बच्चों की नज़र पीपल के पेड़ की ओर पड़ती है, जो कि आधा कटा और जमीन पर पड़ा हुआ था, जिसके नीचे दो आदमी दबे हुए थे। तभी वे बच्चे कहते हैं, यह दो आदमी? गांव के लोग मिलकर दोनों को होश में लाते हैं और दूसरी ओर सरपंच भी पुलिस को वहां ले आता है। उन दोनों लड़कों के नाम कप्तान और संपत थे। कप्तान और संपत कहते हैं, पुलिस पुलिस यहाँ कैसे आई? गांव का एक व्यक्ति बोला, हाँ पुलिस, क्योंकि कल रात गांव के सरपंच को वापस लौटते हुए देर हो गई, इसलिए वे मेरे घर पर ही रुक गए थे। हम दोनों ने इन दोनों को देख लिया था, पर इन्होंने हमें एक फूल सुंघाया और हम बेहोश हो गए। रामू काका कहते हैं, मैंने कल ही अखबार पर पढ़ा था कि यह दोनों विजयनगर के आसपास ही घूम रहे हैं, इसलिए मैंने पूरे गांव के गहने पीपल के नीचे गहरे गड्ढे में सुरक्षित रखे हुए हैं। मैंने आपसे कहा था कि गहने और पैसों में जहर है।
कप्तान और संपत अपनी गलती को छुपाने के लिए कहते हैं, हम दोनों बहुत आलसी हैं और कोई काम भी नहीं करना चाहते, इसलिए चोरी करते हैं। हम यहाँ बच्चों को अगवा करने और गहने और पैसे लूटने के लिए आए थे, लेकिन कल जब हम यहाँ आए तो ना तो हमें बच्चे हाथ लगे और ना ही पैसे। तभी इन दोनों ने हमको देख लिया तो हमने इन्हें बेहोशी की हालत में लाने के लिए फूल सुंघा दिया। इस एक दवाई को फूल पर छिड़कने से इंसान बेहोश हो जाता है। कप्तान कहता है, लेकिन जब हम निराश होकर वापस लौटने लगे तो यह पीपल का पेड़ हम दोनों के ऊपर आ गिरा और हम इसके नीचे दब गए। पुलिसकर्मी कहता है, अच्छा बच्चे, बहुत दिनों से तुम दोनों ने नाक में दम कर रखा है। आज हमारे रामू काका की मदद से तुम हाथ लगे हो। बच्चू चलो थाने, आज तुम्हारी जमकर खुशामद की जाएगी। कप्तान कहता है, अरे दरोगा साहब, कुछ भी करना लेकिन पिछवाड़े पर डंडा मत मारना। पिछली बार बैठने में काफी तकलीफ हुई थी। पुलिसकर्मी गुस्से से हाथ चलाने को कहता है और दोनों को गाड़ी में बैठाकर जेल ले जाता है। गांव के सभी लोग रामू काका की इस हरकत से काफी खुश हुए और माफी मांगने लगे। रामू काका, हमें माफ कर दीजिए, आपने तो इन बच्चों की ही नहीं बल्कि हमारे गहनों और पैसों की भी कड़ी हिफाजत की थी। शायद हम होते तो इस समस्या का समाधान ही नहीं कर पाते। रामू काका ने कहा, यह तुम्हारे ही नहीं बल्कि इस गांव के भी बच्चे हैं। ऐसे कैसे कोई हमारी नज़र पर गांव रख सकता है, और वह भी रामू काका के होते हुए। तभी सभी बच्चे मिलकर कहते हैं, देखो हम सब इन्हें ऐसे ही सलाहकार काका नहीं कहते, और सभी हंसने लगते हैं।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।